ओके चिल्ड्रेन, जैसा कि हमने पढ़ा कि we rest and sleep in the bedroom. हम बेडरूम में क्या करते हैं? रेस्ट और स्लीप करते हैं। गेस्ट रूम में अपने गेस्ट को वेलकम करते हैं। किचन में खा, खाना पकाते हैं। ओके, अभी उसके बाद हमें क्या है कि वी गो टू टॉयलेट। अब हर एक घर में एक वॉशरूम होता है कि we go to toilet in the washroom. We brush our teeth and take a bath in the bathroom. और बाथरूम में हम क्या करते हैं? अपने दांतों को ब्रश करते हैं, बाथ लेते हैं, है ना। We eat our meal in dining room. Dining room में डाइनिंग टेबल पे हम लोग अपने भोजन करते हैं, है ना। हर एक रूम में बहुत सारे होते। We study in the in the study room. Study room में हम स्टडी करते हैं। We store things in a store room. Store room में हम अपने चीज़ें स्टोर करते हैं। We pray to God in the prayer room. Prayer room में आ, हम गॉड को प्रे करते हैं। तो देखा बच्चों, हर एक घर, एक घर में कितने रूम्स होते हैं। हर एक हर एक चीज़ के लिए एक रूम होता है। हाँ, बाथरूम का अलग होता है, किचन अलग होता है, भगवान को जहाँ प्रे करते हैं वो रूम अलग होता है, स्टोर रूम अलग होता है, स्टडी रूम अलग होता है, है ना। तो देखा कितने एक घर में कितने प्रकार के रूम्स में कितने प्रकार की चीज़ें होती हैं, है। अब इसके बाद है the house in which we live with our family is our home. जिस घर में हम अपने परिवार के साथ रहते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? आवर होम. वो हमारा घर होता है। जिस हाउस में हम अपने फैमिली के साथ रहते हैं वो हमारा घर होता है। We must keep our home clean. हमें अपने घर को हमेशा नीट एंड क्लीन रखना चाहिए। If you if we love and respect our family member. हमें अपने और अपने फैमिली मेम्बर के प्रति प्यार और रिस्पेक्ट रखनी चाहिए। Our home will always be filled with happiness. और अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारा घर हमेशा खुशियों से भरा रहेगा, है ना। जहाँ पे बच्चे मम्मा पापा की बात सुनते हैं, उनके उनका रिस्पेक्ट करते हैं, तो वो घर में हमेशा खुशियाँ बनी रहती हैं। इसके लिए बच्चों अपने मम्मा पापा का कहा सुनना चाहिए, वो जो भी बोलते हैं उनकी बात माननी चाहिए, वो आपके लिए भले के लिए ही बोलते हैं, ठीक है ना। अब मुझे आशा है आप लोग ऐसा ही करेंगे। अभी साइंस फैक्ट में क्या दिया गया है? Early man did not know how to build houses. जो पहले प्राचीन ज़माने में जो लोग रहते थे उन्हें नहीं पता था कि हाउ टू बिल्ड हाउसेज, घर कैसे बनाना है। He lived in cave and on tree. वो फिर कहाँ रहते थे? या तो गुफा में रहते थे या तो पेड़ के ऊपर रहते थे, है ना, क्योंकि उन्हें तो घर कैसे बनता है ये तो पता ही नहीं था। ठीक है, आई होप आप लोग ये चीज़ों को, हमारे क्लाउड्स कैसे हैं, हमारे घर कैसे हैं, घर कैसे बनता है, घर कितने प्रकार के होते हैं, बच्चों आप लोग अच्छे से समझ गए हैं। और इस वीडियो को देख कर के आप लोग अच्छे से समझ करके और घर पे रीडिंग कीजिए। ओके, आ, बाकी क्वेश्चन आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको भेजूँगी। Okay, bye, thank you.